Now students example number one देखिए, Findtheareaofquadrilateral PQRSshownintheFigure। तो ये देखिए, ये PQRS shown in the figure, ये quadrilateral दिखाया गया, इसका एरिया आपको निकालना है, ठीक है ना। तो इसका एरिया किस तरीके से निकालेंगे, देखिए बच्चों, अगर आपके पास कोई quadrilateral है, ये इस तरीके से, ठीक, ये quadrilateral है और ये इसका डायगोनल है डी, ठीक, ये इसका डायगोनल है डी, और यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया, इसको हम एच वन बोलते हैं, ठीक, और यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया, इसको हम क्या बोलते हैं, एच टू बोलते हैं। तो इसका जो एरिया का फॉर्मूला होता है quadrilateral का, वो होता है आपका क्या, one upon two into diagonal की लेंथ, ये डायगोनल है पूरा, ये वाला, ये डायगोनल की length, D into in the bracket क्या होता है, H one plus H two. अब इस फिगर में आ जाइए, इस फिगर में अगर आप ध्यान से चेक करेंगे तो इस फिगर में बच्चों आपको डायगोनल की लेंथ कितनी, 5.5, ये क्यू एस है ना, ये डायगोनल है आपका, ये पूरा डायगोनल है, कितना दिया हुआ है 5.5, तो डी की वैल्यू कितनी हो गई आपकी 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ से जो परपेंडिकुलर आ रहा है सामने से, यही एच वन होता है, तो एच वन की वैल्यू कितनी होगी 2.5, देख सकते हो आप, यहाँ से जो आ रहा है ये क्या है, एच वन है, ठीक, तो एच वन कितना हो गया आपका, एच वन हो गया 2.5 सेंटीमीटर। इसी तरीके से यहाँ से जो परपेंडिकुलर आ रहा है इसको हम एच टू बोलते हैं, सो एच टू की लेंथ कितनी हो गई, ये देखिए पूरा 1.5, ठीक, तो एच टू कितना हो गया 1.5, बस वैल्यू रखिए और आंसर निकाल लीजिए 1.5 सेंटीमीटर, ठीक, आप यहाँ से देख सकते हो उसको एच टू बोलते हैं, ठीक, ये एच टू है। नाउ तो यहाँ से आ जाएगा one upon two into D, D की जगह कितना रखोगे 5.5, तो डी की जगह हमने कितना रखा 5.5 इंटू में H one plus S two, H one कितना है 2.5, एस टू कितना 1.5, तो एच वन की जगह हम रखेंगे कितना 2.5 और प्लस एस टू की जगह हम रखेंगे कितना 1.5। ओके स्टूडेंट्स, चलिए सॉल्व कर लीजिए, कितना आ जाएगा one upon two into five point five, five point five, और ध्यान दे बच्चे, कभी भी इसको ब्रैकेट वाले नंबर के साथ नहीं काटना है तब तक जब तक ब्रैकेट वाले नंबर को ऐड ना कर लो। हालांकि अभी कुछ कट नहीं रहा है, 2 से 2.5 मतलब एग्जैक्टली नहीं कट रहा है, वैसे तो कट जाएगा। तो बस मेरा कहने का ही मतलब है पहले आप इन दोनों को ऐड कर लीजिए हमेशा, ठीक। अब 2 से 5.5 तो कट नहीं रहा है तो छोड़ देंगे अभी, 2.5 कट तो जाएगा लेकिन अभी मैं नहीं काट रहा हूँ, कट तो जाएगा, डेसिमल में लाओगे तो कट ही जाएगा, है ना। 2 से कौन सा नंबर नहीं कट जाता है, सारे कट जाते हैं, ठीक। नाउ 2.5 प्लस 1.5 कितना होता है, 2.5 4 होता है, प्लस 1.5 कितना हो जाएगा, ऐड करिए five plus five zero, sorry five plus five ten, ten होता है, वन जाएगा यहाँ, two plus one three plus one four, four point zero, four point zero, decimal के नीचे डेसिमल आएगा, फोर पॉइंट जीरो का मतलब फोर हो गया, ठीक। सो ये दोनों ऐड हो गए, कितने हो गए 4, तो one upon two into five point five और इन दोनों का सम कितना हो गया 4। अब देखो ये 4 को काटेगा, अब काटेगा, ब्रैकेट में ऐड करने के बाद जब आएगा तो कट सकता है 2 से, ठीक। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। अब ध्यान दे बच्चे क्या बचेगा, एक तो ये 2 बचा और 5.5 बचा, ये 1 बचा उसका कोई मतलब है नहीं, नीचे 1 बचेगा उसका कोई मतलब है नहीं, वन अपॉन वन वन और one into five point five, five point five, तो five point five into two, simply five point five into two, ठीक है। सॉल्व कर लीजिए, टू फाइव ज़ा होता है टेन, वन जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन प्लस वन इलेवन। अब पीछे से वन डिजिट छोड़ के डेसिमल लगाओगे तो यहाँ डेसिमल आ जाएगा, इलेवन पॉइंट जीरो का मतलब होता है इलेवन, ये लीजिए 11.0 का क्या मतलब होता है? 11 होता है, यस नो? यानी कि बच्चों 11 क्या सेंटीमीटर? नहीं, सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया निकाल रहे हो, ठीक। तो एरिया की यूनिट होगी सेंटीमीटर स्क्वायर या मीटर स्क्वायर, सब कुछ सेंटीमीटर में दिया है इसलिए यूनिट हो गई यहाँ पर क्या, सेंटीमीटर स्क्वायर। Okay student.